दोस्तो नमस्कार आपकी सफलता ही मेरा मिशन है ग्यानकोस विज के सन पर आपका अभिनादन है मित्रों इस समय जो स्रिंखला चलाई जा रही है बिलकुल नविंतम लेखकों की रचनाओं को ले करके वह अभी जारी है और इस पर आपको कई वीडियो मिलेगा यह आपका पांचमा भाग है इसके पहले चार भाग का वीडियो अपलोड हो चुका है यदि आप उसको नौ देखे हो तो प्लेलिस्ट में है आप उसको जा करके देख सकते हैं और playlist में कई folder मिला करके आपको 300 से जादा वीडियो मिलेगा जो कि आपके परिक्षा के लिए बहुत important है और यहां से TGT का और PGT का लगभा complete course तयार हो चुका है अब बीच बीच में जो बिल्कुल नविंतम रचनाय हैं जो लग रहा है कि परिक्षा के लिए बहुत important है उसको मैं upload कर रहा हूँ क्योंकि 2021 का जो परिक्षा है हर किसी को सोचने के लिए बात दिकर दिया है कि paper का pattern कहां से और किस तरह साएगा यह एक बहुत बड़ा challenge है तो उसी challenge को दूर करने के लिए हम एक प्रयास कर रहे हैं और निशन्दे आपकी सफलता के लिए है मिल का पत्थर स देखिए इनकी पाली कहानी है मात्रा और भार 1974 का है दूसरी कहानी सूरज कभ निकलेगा उनिस सो असी का है तीसरी कहानी है आएंगे अच्छे भी दिन 1994 कहानी है आदमी जात का आदमी यह 1994 का है अगली कहानी है अगली किताब इनके अगली कहानी क्या है अगली किताब है आगे देखिए आस्मा कैसे कैसे इनकी छट्वी कहानी है सात्वी कहानी है अगले जनम ये 2002 में आई थी और संधान 2006 की कहानी है तो स्वयम प्रकास की ये आठ कहानी संगरा बहुत इंपर्टेंट है अब जिसमें मैं आपको बता दूँ कि क्या सबसे जरूरी है और कौन सी कहानी को बार-बार पूछा जाता है तो एक तो आप देखिए सूरज कम निकलेगा ये सबसे इंपर्टेंट है आएंगे अच्छे भी दिन ये भी इंपर्टेंट है आस्मा कैसे कैसे ये तीन कहानी को बढ़ियां से तयार कर लिजेगा सेवाराम यात्री सेवाराम यात्री की कहानी है जेनियस की दुम अनासक्त दूसरी कहानी तीसरा है दूसरे चेहरे 1971 का है केवल पिता 1971 का और कर्मक्रिया 1981 का तो ये पाँच कहानी संग्रा सेवाराम यात्री का है इसमें जो इंपर्टेंट है वह क्या है देखिए जीनियस की दुम ये इंपर्टेंट है केवल पिता और अकर्मक्रिया ये तीन कहानी जो है काफी इंपर्टेंट है आप इसको बढ़ियां से त्यार कर लिजेगा सन के साथ आगे दिरंदर अस्थाना दिरंदर अस्थाना की जो कहानी है पहली कहानी लोग हासिये पर अस्थी में आई थी आदम खोर 82 की है मुहिम 84 की है खुल्या सिमसिम इसका सन्य गया था है बिचित्र देश की प्रेम कथा 1988 का है जो मारे जाएंगे 1990 का है ठीक न अब इन में सबसे इंपोर्टेंट क्या है अब ये देखिए इन में जो इंपोर्टेंट है लोग हासिये पर इसको इंपोर्टेंट लगा लिजे खुल्या सिमसिम इसके पहले पूछा जा चुका है इसको भी देख लिजेगा और आदम ये तीन जो है कहानी ये काफी महत पूर्ड है धिरंद रस्थाना का अगला देखिए अब्दुल बिस्मिल्ला अब्दुल बिस्मिल्ला की कहानी जो है तूटा हुआ पंक ये है इसके बाद कितने कितने सवाल ये 84 का है रैन वसेरा रैन वसेरा 1989 का है अतित देवभवा 1990 का है रफ रफ मेल 2000 का है तो इसमें इंपोर्टेंट क्या है ये जानिए रफ रफ मेल तो बहुत इंपोर्टेंट है अतित देवभवा इसके पाले पूछा भी जा चुका है ये दोनों कहानी पूछा जा चुका है और उपर आए कितने कितने सवाल ये तीन आप इनकी कहानियों को कुछ बेहतर ढग से तयार कर लिजेगा अब्दुल विस्मिल्ला का आए नरंदर कोहली की कहानिका हम देख लेते हैं इनकी जो कहानी है परिड़त ही है परिड़त जो 1979 का है कहानी का अभाव ये 1977 का है द्रिष्ट देश पर इसमें एक आ एक ये скоро 1989 का है समबंध edg 1980 का है और शटल 19 82 का है तो नरंदर कोहली का ये कहानी है और इसमें अब इंप्टेंट क्या है इसमें परिड़त तो important है पूछा जाता है ठीक है ना कहानी का अभाव important है ये दोनों आप बढ़ियां से त्यार कर लिजेगा ठीक है ना आईए बट्रोही की बात अखरम करते हैं तो बट्रोही की कहानी अक्सर पूछा जाता है देखिए इनकी कौन-कौन सी कहानिया हैं और कौन ही important इसको मैं आपको बात बता दूँगा दिवा स्वपन ये 1978 का है सडक का भुगोल 1980 का है आगे के पीछे 1989 का है अनात मोहले का ठुल दा 1990 का है हिडिमबा के गाउमे 2000 का है इसमें जो important है वा क्या है हिडिमबा के गाउमे सबसे important है पूछा भी जा चुका है इसके पहले अनात मोहले का ठुलदा भी important है भी पूछा जाता है सडक का भुगोल ये तीन कहानी बट्रोही का सबसे important है दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके आवस्य बताएंगे क्योंकि आप कमेंट करते हैं तो हम लोगों को ऐसा लगता है कि जो हम लोग प्रयास कर रहे है कि आपको क्या चाहिए वो आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है उसी आधार पर मैं आपके डिमांड पर वीडियो भी दिता रहता हूं और मैं कमेंटी पोस्ट में आप देख चुके हों कमेंटी पोस्ट की माधियम से तो आपको लगता होगा कि ये हालती हूज बार बार ये क civ की उभेजा जा रहा है लेकिन नहीं एक बार जरूर सुचिएगा क्या आप जोभी वीडियो देखते हैं वह एक ही बार में पूरा वीडियो तयार हो जाता है क्या जितना भी content उसमें सारा content एक बार आपका तयार हो जाता है निशंदेह नहीं तयार हो पाता है और revision क्यों किया जाता है बार-बार क्योंकि उसमें एक भी टापिक छूट है न, तो मैं समझता हूँ कि एक वीडियो को मैं कई बार कम्यूटी पोस्ट के माध्धम से सेंड करता हूँ, जिसे आपको लगता होगा कि ये बार-बार क्यों भेजा जा रहा है, बार-बार भेजने को उद्यश मेरा यही है, कि आप इमिल का पत्थर साबित होगा ही होगा, और आप चाहें तो इसका पीडिया प्राप्ट करना चाहते हूँ, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्सन में मेरे टेलिग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उस पर मैं बहुत सारा पीडिया अफ अप्लोड कर चुका हूँ, अगर जो कमटी पोस्ट पर डालता हूँ, उसको मैं इसमें डाल देता हूँ, टेलिग्राम चैनल पर, तो वहां से आप पढ़ सकते हैं, और जो पीडिया अफ है, मैं सारा पीडिया अपने टेलिग्राम चैनल पर डाल देता हूँ, साथी साथ मेरे फेस्बुक पेज का भी लिंक है, डिस्क्रिप्शन में, और भी कई वीडियोस के, महतपूर वीडियोस के, या फिर डारेक्ट प्लेलिस्ट का ही, जो इंपोर्टन प्लेलिस्ट है, उसका मैं लिंक डाल दिया हूँ, तो वहां से आपको मतलब तयारी करने का अच्छा माध्य मिल जाएगा, तो इसके लि बोड़ा जो है किसका है, उदय प्रकास का है, उदय प्रकास की ये कहानी है, ये पूछा भी जा चुका है, तिरिच ये भी पूछा जा चुका है, काफी इंपोर्टेंट है, और अंत में प्रार्थना, 1994 का है ये, पाल गोमरा का स्कूटर ये भी पूछा जा चुका है, 1997 का पीली छत्री वाली लड़की यह भी काप इंपोर्टेंट है पूछा जा चुका है दत्ता त्रे का दुख 2002 का है और मोहनदास 2010 का है तो देखे यह उद्य प्रकास बहुत इंपोर्टेंट कहानिकार है बहुत ही महत्पूर्ण है जिसमें अब देखे जो जो कहानी पूछी जा चुकी है इसके पहले मैं आपको बता दूँ दर्याई घोडा तीरिच पाल गुम्रा का स्कूटर और पीली छत्री लड़की यह चार कहानी तो पूछा जा चुका है इसके पहले के परिक्षाओं में तो आप इसको बढ़ियां से तयार कर लें ताकि कोई दिक्कत आपको न पूछा जाए जैसा कि 2021 का जो पेपर था वो ऐसे लेखकों को या ऐसे कभियों के रचनाओं को उठाए गया था जो कि साइद आदमी देख करके हटा देता है कि चलो इनका तो नहीं पूछता है लेकिन अब की इस बात को ध्यान में रख करके तयारिया को करनी है क्योंकि व आयोग को पता भी होता है कि हाँ ये तो बार बार पूछा जा चुका बचे तयार कर लिए होंगे तो इसलिए उन्हीं की कहानी कुछ नई कहानियों को मतलब नई का मतलब जो नहीं पूछा गया है ऐसी कहानियों को पूछा जाता है तो आप फस जाएंगे इसलिए खुब अध्याई की जो ये कहानी है जमी हुई जील, सेस इतिहास, नदी के साथ और चतुर्दी यहाँ इसमें नदी के साथ काफी इंपोर्टेंट है आप इसको देख लिजेगा जमी हुई जील भी काफी इंपोर्टेंट इसको देख लिजेगा तो इस तरह से जो है हम लोग आगे बढ़ते हैं पांचमा पैदल अंधेरे में यह किन का है रमेश उपाध्याय का ही है पैदल अंधेरे में 1981 का है बदलाव से पहले भी 1981 का है राष्ट्री राजमार्ग यह 1984 का है किसी देश के किसी शहर में 1987 का है कहां हो प्यारे लाल 1991 का है अर्थ तंतर तथा अन्न कहानिया ये 1996 का है तो इसमें अब सबसे महत्पूर क्या है अब देखे नदी के साथ मैं इसके पहले बताया हूँ पैदल अंधेरे में इसको आप इंपोर्टेंट लगाए पैदल अंधेरे में राष्टी राजमार्ग कहा हो प्यारे लाल ये इतना मोश्ट इंपोर्टेंट है आप इसको बढ़ियां से तयार कर लें आईए बासा हुसैन रिजवी की कहानी हम लोग देखते हैं तूटता हुआ भय ये 1986 का है पीरा गनेसिया की 1994 का है चार महराबो वाली दालान ये 2006 का है अब इसमें जो सबसे इंपोर्टेंट कहा है आप चार महराबो वाली दालान के इंपोर्टेंट करेंगे ये पूछने लाइक कहानी है तूटता हुआ भय भी काफी अच्छा है ये भी पूछने लाइक कहानी है ये पूछा जा सकता है किसका है बासा हुसैन रिजवी का ठीक है न तो फिर आज हम लोग इतना ही इसके ब चाहते हैं तो आप इस केनल को सब्क्राइब कर लिजे आप सब को बहुत बहुत धन्यबाद